आप सभी का स्वागत है एक नए वीडियो में। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बीएसएफ के बारे में, जो कि यहाँ पे बीएसएफ से कांस्टेबल ट्रेडमैन के पोस्ट के लिए वैकेंसी जारी की गई है, जिसमें कि यहाँ पे टोटल 1410 पदों की वैकेंसी यहाँ पे जारी की गई है। और इसमें यहाँ पे मेल और फीमेल दोनों ही कैंडिडेट फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे पोस्ट वाइज कितनी वैकेंसी दी गई है, कितना क्वालिफिकेशन होगा तो आप इसे फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, कैसे आपको इसका फॉर्म फिलअप करना होगा, कंप्लीट जानकारी मैं आप लोगों को इस वीडियो में देने वाला हूं। तो इस वीडियो को बिना स्किप करते हुए लास्ट तक देखिएगा। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को दबा दीजिए। तो इसमें जो यहाँ पे नोटिफिकेशन जारी किया गया है ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं बीएसएफ का ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया गया है। और इसमें जो वैकेंसी यहाँ पे दी गई कांस्टेबल ट्रेडमैन के पोस्ट के लिए वैकेंसी जारी की गई है, जो कि यहाँ पे दो हज़ार तेईस की लेटेस्ट वैकेंसी यहाँ पे जारी की गई है। और इसमें जो कैंडिडेट फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, जो कि यहाँ पे मेल और फीमेल दोनों ही कैंडिडेट फॉर्म को फिलअप कर पाएंगे। और इसमें जो वैकेंसी यहाँ पे दी गई टोटल एक हज़ार चार सौ दस पदों की वैकेंसी यहाँ पे जारी की गई है, जिसमें कि यहाँ पे मेल के लिए जो वैकेंसी दी गई एक हज़ार तीन सौ तिरालीस वैकेंसी है और फीमेल के लिए इसमें सड़सठ वैकेंसी यहाँ पे दी गई है। और इसमें जो आपका पे स्केल होगा, जो कि यहाँ पे दिया गया इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये से उनहत्तर हज़ार सौ रुपये तक का आपको इसमें पे स्केल होगा। और इसके बाद नीचे यहाँ पे वैकेंसी का डिटेल दिया गया है, जिसमें कि सबसे पहले यहाँ पे जो वैकेंसी दी गई इसमें मेल कैंडिडेट के लिए, और इसके बाद नीचे यहाँ पे पोस्ट और वैकेंसी का डिटेल दिया गया कैटेगरी वाइज, जिसमें कि यहाँ पे देख सकते हैं कांस्टेबल कबलर के लिए जो वैकेंसी यहाँ पे दी गई टोटल बाईस वैकेंसी है। इसके बाद देख इसमें टेलर के लिए जो कि यहाँ पे बारह वैकेंसी है। इसके बाद देख इसमें प्लम्बर के लिए बाईस वैकेंसी दी गई है। तो आपको यहाँ पे कैटेगरी वाइज वैकेंसी को चेक करना होगा। वैकेंसी को चेक करने के लिए आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाकर के आप नोटिफिकेशन को डाउनलोड करके कंप्लीट जानकारी को चेक कर सकते हैं। तो आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन डाउनलोड करने के बाद इसके बाद जिस भी पोस्ट के लिए आप इसमें एलिजिबल होंगे पोस्ट वाइज आप यहाँ पे कैटेगरी को वैकेंसी को यहाँ पे चेक कर सकते हैं, जिसमें कि यहाँ पे पहले यहाँ पे दिया गया मेल के लिए, और इसमें जो वैकेंसी यहाँ पे दी गई मेल के लिए देख सकते हैं एक हज़ार तीन सौ तिरालीस वैकेंसी है। और इसके बाद नंबर सेकेंड में दिया गया इसमें फीमेल के लिए, और इसमें जो वैकेंसी यहाँ पे जारी की गई फीमेल के लिए देख सकते हैं यहाँ पे कैटेगरी वाइज अलग अलग दिया गया है। और इसमें जो वैकेंसी यहाँ पे दी गई टोटल इसमें सड़सठ वैकेंसी यहाँ पे जारी की गई है। और इसमें जो आपको फॉर्म फिलअप करना होगा, जो कि इसमें बताया गया केवल आप इसमें ऑनलाइन मोड से फॉर्म को फिलअप करेंगे। और इसका जो यहाँ पे दिया गया है जो स्टार्टिंग डेट होगा, जब इसका नोटिफिकेशन एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में आएगा इसके बाद से आप तीस दिनों तक फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। और इसमें जो आपको एज कैलकुलेट करना होगा, जो कि एप्लीकेशन फॉर्म का जो लास्ट डेट होगा उसी से अपना एज इसमें कैलकुलेट करेंगे। और इसमें जो आपका एज लिमिट होगा, जो कि यहाँ पे दिया गया अट्ठारह से पच्चीस ईयर का एज लिमिट होगा फॉर्म को फिलअप करने के लिए। लेकिन अगर आप इसमें एससी या एसटी कैंडिडेट होंगे तो आपको इसमें पाँच वर्ष का छूट मिलेगा फॉर्म को फिलअप करने के लिए, और जो कैंडिडेट ओबीसी के होंगे उनको यहाँ पे तीन वर्ष का छूट मिलेगा फॉर्म को फिलअप करने के लिए। और इसके बाद नीचे यहाँ पे पोस्ट वाइज क्वालिफिकेशन दिया गया है, जो कि यहाँ पे तीन अलग अलग क्वालिफिकेशन दिया गया है, तीन अलग अलग यहाँ पे पोस्ट के लिए, जिसमें कि नंबर वन में यहाँ पे देख सकते हैं दिया गया सबसे पहले यहाँ पे carpenter, plumber, painter, electrician, pump operator, draughtsman, tin smith के लिए यहाँ पे दिया गया। इन सभी पोस्ट के लिए जो क्वालिफिकेशन आपके पास होगा, अगर आप इन पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो क्वालिफिकेशन जो आपके पास होना चाहिए, जो कि यहाँ पे दिया गया, आप इसमें मैट्रिकुलेशन यानी आप टेंथ क्वालिफाई होने चाहिए, प्लस आपके पास टू ईयर का आईटीआई का सर्टिफिकेट होगा, जिस स्टेट में अप्लाई करेंगे उसमें तभी आप इसमें फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। या तो आपके पास टू ईयर का आईटीआई नहीं होगा तो नीचे यहाँ पे आपको बताया गया वन ईयर का आपके पास आईटीआई का सर्टिफिकेट होगा और साथ में आपके पास वन ईयर का एक्सपीरियंस होगा उसी ट्रेड में, तो आप इसमें फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। और इसके बाद नंबर सेकंड में यहाँ पे दिया गया है, जो कि देख सकते हैं इसमें दिया गया, इसमें cobbler, tailor, washerman, barber, sweeper, Mali और खोजी के लिए यहाँ पे दिया गया है। इन सभी पोस्ट के लिए जो आपके पास क्वालिफिकेशन होना चाहिए, जो कि यहाँ पे दिया गया केवल आप इसमें मैट्रिकुलेशन यानी केवल आप इसमें दसवीं पास होंगे तो आप इसे फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। इसमें आपके पास कोई भी एक्सपीरियंस या अदर कोई क्वालिफिकेशन नहीं होगा, केवल आप इसमें दसवीं पास हैं तो आप इसे फॉर्म को फिलअप कर पाएंगे। और इसके बाद नंबर थर्ड में यहाँ पे दिया गया है, जो कि देख सकते हैं यहाँ पे दिया गया इसमें cook, water carrier, waiter, butcher के लिए यहाँ पे दिया गया है। और इन सभी पोस्ट के लिए जो आपके पास क्वालिफिकेशन होना चाहिए, जो कि यहाँ पे दिया गया, आप इसमें मैट्रिकुलेशन क्वालिफाई होने चाहिए, प्लस आपके पास नेशनल स्किल क्वालिफिकेशन फ्रेमवर्क से आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए, जो कि यहाँ पे देख इसमें फूड प्रोडक्शन में या किचन में इनमें से किसी एक के साथ आपके पास किसी भी रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट से आपके पास सर्टिफिकेट होगा तो आप इसे फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं पोस्ट वाइज अलग अलग क्वालिफिकेशन दिया गया है। तो यहाँ पे आप चेक करेंगे सबसे पहले क्वालिफिकेशन को, जो भी आपके पास क्वालिफिकेशन होगा जिस पोस्ट के लिए, और उसी के अकॉर्डिंग आपको वैकेंसी को चेक कर लेना होगा। और इसमें जो आपका हाइट या चेस्ट होगा अप्लाई करने के लिए, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे दिया गया जो कैंडिडेट जनरल, ईडब्ल्यूएस, ओबीसी या एससी कैंडिडेट होंगे उनके लिए यहाँ पे जो हाइट होगा, जो मेल कैंडिडेट होंगे उनके लिए यहाँ पे दिया गया हाइट एक पैंसठ सेंटीमीटर और जो चेस्ट होगा पचहत्तर से अस्सी सेंटीमीटर होगा। और जो कैंडिडेट फीमेल होंगे जो कि उनके लिए जो यहाँ पे हाइट होगा एक पचास सेंटीमीटर यहाँ पे हाइट दिया गया है। और जो कैंडिडेट एसटी के होंगे उनके लिए यहाँ पे जो हाइट होगा मेल के लिए एक सात सेंटीमीटर, चेस्ट पचहत्तर से अस्सी सेंटीमीटर और फीमेल के लिए एक अड़तालीस सेंटीमीटर यहाँ पे हाइट दिया गया है। और जो कैंडिडेट हिल एरिया से बिलोंग करते हैं उनके लिए यहाँ पे अलग से हाइट और चेस्ट दिया गया है। तो आप अपने स्टेट के अकॉर्डिंग यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं। और ये जो नोटिफिकेशन अभी जारी किया गया है बीएसएफ से, अभी यहाँ पे शॉर्ट नोटिफिकेशन जारी किया गया है। जैसे यहाँ पे फुल नोटिफिकेशन आएगा इसके बाद आपको जानकारी मिल पाएगी। सिलेक्शन कैसे होगा, जिसमें कि आपका रिटन टेस्ट, रनिंग कितना होगा, कितने समय में आपको कंप्लीट करना होगा, फॉर्म फिलअप करने के लिए कितना आपको फीस देना होगा, वो सभी जानकारी आपको जैसे यहाँ पे फुल नोटिफिकेशन आएगा उसमें आपको मिल जाएगी। अदर जानकारी के लिए आप हमारे ऑफिशियल वेबसाइट पर जा सकते हैं, उसका लिंक आप लोगों को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहां से जा करके आप अदर जानकारी के लिए चेक कर सकते हैं। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को दबा दीजिए। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।